वेलकम फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका। देखिए, जब से Intel ने अपने ट्वेल्थ जनरेशन के प्रोसेसर्स लॉन्च किए हैं और उनके स्पेसिफिकेशन हम लोगों ने चेक किए हैं, तब से एक बजट गेमर और जो हाई लेवल की गेमिंग करते हैं उन सब में जो है इससे बहुत ही ज़्यादा उम्मीदें, एक्सपेक्टेशन हैं और ये जल्दी से जल्दी कोशिश की जा रही है कि ये जल्दी से जल्दी मार्केट में आए और हम अपना सेटअप इस पर जो है बिल्ड करें, तैयार करें। तो I three, I five, I seven और आई नाइन इन सभी जनरेशन्स में जो है, इन सभी सीरीज़ में आपको जो है जनरेशन ट्वेल्व का बेसब्री से इंतज़ार है। हमारे देश में तो अमेज़न पे अभी टाइम लगेगा, लेकिन यूएसए की वेबसाइट पे तब तक हम कंपेयर करते हैं कितने में पार्ट्स हमें मिल पा रहे हैं यहाँ पे और कौन-कौन से पार्ट्स जो हैं इनके लिए बेहतर रहेंगे, तो वो सब इस वीडियो में जानेंगे। बहुत कुछ जानने को मिलेगा, बने रहेगा वीडियो में। आज के वीडियो में जो हम PC Build करने जा रहे हैं उसमें प्रोसेसर हमारा है आई फाइव का ट्वेल्थ जनरेशन, इनबिल्ट ग्राफिक के साथ में है ट्वेल्थ जनरेशन का, model number one two four double zero. तो विदाउट ग्राफिक का कार्ड के साथ में जो है इस्तेमाल करेंगे इस वाले प्रोसेसर को, क्योंकि इसमें इनबिल्ट ग्राफिक आपको देखने को मिलेंगे। तो देखते हैं, पांच पार्ट्स लगाएंगे, धांसू पार्ट्स होंगे और पांच ही पार्ट्स में आपका जो है पूरा PC Build हो जाएगा। जो आपके अच्छे से अच्छे राइजन सीरीज़ के प्रोसेसर इस तरह के जो है परफॉर्मेंस नहीं दे पाएंगे जो आपका आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन दे देगी। इस वाले में आप स्वयं देखिएगा। और इस बजट में जो है आप दूसरे जो भी PC Build हो सकते हैं उनसे इसको कंपेयर कीजिएगा और अनुमान लगाइएगा कि इसमें आपको कहाँ पे जो है कितना परफॉर्मेंस मिलेगा और जो साठ हज़ार तक का बजट होगा हमारा उसमें जो है आपको कहाँ तक जो अभी उपलब्ध हैं प्रोसेसर उनमें Intel के ही या फिर राइजन के, उनमें कितना जो है आपको परफॉर्मेंस मिलेगा। तो अब स्टार्ट करता हूँ मैं यहाँ से। देखिए, आई फाइव ट्वेल्व जनरेशन का मॉडल नंबर है i five one two four double zero, ये मैंने आपको बता ही दिया। अठारह एम बी कैश मेमोरी इसके साथ मिल जाती है, फोर पॉइंट फोर गीगा हर्ट्ज़ तक की मैक्सिमम आपको स्पीड ये प्रोवाइड करा देगा। छः कोर बारह थ्रेड्स हैं, जो छः कोर हैं इसमें वो भी परफॉर्मेंस वाले कोर हैं। पावर कंजप्शन की बात करें तो एक सौ सत्रह वाट तक ये पावर कंजप्शन आपकी कर जाएगा। तो कम से कम पाँच सौ वाट आप लेके चलें POWERSUPPLY मिनिमम। एक सौ अट्ठाईस जी बी तक आप इसमें रैम लगा सकते हो। डी डी आर फोर की बत्तीस सौ और डी डी आर फाइव की आप अड़तालीस सौ मेगा हर्ट्ज़ फ्रिक्वेंसी की आप इसमें रैम लगा सकते हो। Intel U S D graphic आपको इस वाले मॉडल में मिलते हैं, जो कि मॉडल सात सौ तीस है यू एच डी ग्राफिक का, और साढ़े चौदह सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की आपको फ्रिक्वेंसी वो आपको निकाल के दे देगा। पी सी आई का भी आपको फाइव पॉइंट ज़ीरो जनरेशन का आपको स्लॉट मिलेगा, फोर पॉइंट ज़ीरो तक के ये सपोर्ट कर जाएगा। और आपको पता ही है कि मदरबोर्ड आपके लिए चाहिए जो सॉकेट हो एल जी ए सत्रह पे चलने वाला। साथ ही साथ एक और भी बात है, जो Intel छः सौ सीरीज़ के चिपसेट वाले जो भी मदरबोर्ड बनेंगे वो भी सब इस पर सपोर्ट हो जाएंगे।
तो ये तो रही कुछ प्रोसेसर से रिलेटेड बात जो हमने मोटी मोटी जानी। अब आगे आगे धीरे धीरे कंपोनेंट्स पे बढ़ते हैं। तो पहले प्रोसेसर का जो है एमआरपी देख लेते हैं यूएसए की वेबसाइट पे कितने का है। दो सौ सोलह रुपये दो सौ सोलह डॉलर का है। दो सौ सत्रह मान लेते हैं सड़सठ जो है आगे इसका अपना है तो दो सौ सोलह सोलह गुणा पिचहत्तर रुपये का एक डॉलर अभी चल रहा है। तो सोलह हज़ार दो सौ रुपये का ये आपका प्रोसेसर आई फाइव का ट्वेल्व जनरेशन का इनबिल्ट ग्राफिक वाला सेल हो रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि यूएसए में जो है अभी जो है काफ़ी बढ़िया जो है वहाँ के लोगों को डील मिल रही है। और अब चलते हैं मदरबोर्ड की ओर। तो देखिए मदरबोर्ड की बात करें तो आसूस का प्राइम 600 सीरीज़ पे चलने वाला Z six nine zero P WiFi inbuilt LGA सत्रह सौ Socket पे चलने वाला ट्वेल्थ जनरेशन के लिए कंफर्टेबल आपका जो है ये मदरबोर्ड है। इसमें बात करें तो P C I five point zero यानी कि आपके जो भी ग्राफिक कार्ड होंगे अगर आप लगाना चाह रहे हो तो इस पर आप लगा सकते हो। डी डी आर फाइव आपका रैम सपोर्ट करेगा, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ प्रोसेसर हमारा D D R five technology पे है तो डी डी आर फाइव ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अभी हम इस पर पार्ट्स चुनेंगे। तो डी डी आर फाइव वाला ये मदरबोर्ड है आपका। और इसमें बात करें तो चौदह प्लस वन यानी कि पंद्रह पॉइंट के आसपास इसमें पॉइंट्स आपको मिलेंगे जो पावर के लिए डिफरेंट डिफरेंट तरह से आप यूज कर सकते हो। तीन आपको एम डॉट टू के स्लॉट्स इसमें देखने को मिलेंगे। वाईफाई आपको सिक्स वाला मिलेगा वर्जन, ब्लूटूथ वाला आपको फाइव पॉइंट टू वाला वर्जन मिलेगा, टू पॉइंट फाइव जी बी वाली लैन आपको मिलेगी जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगी, बहुत ही ज़्यादा स्पीड आपको प्रोवाइड कराएगी। और फ्रंट में पैनल 3.2 जनरेशन के एक जो है आपको पोर्ट मिलेगा, यूएसबी का टाइप सी का आपको एक पोर्ट मिलेगा और बाकी जो है आपको एक्स्ट्रा कंपोनेंट यहाँ पे मिलेंगे। अब ज़रा इसको जो है थोड़ा ध्यान से इस वाले मदरबोर्ड को देख लेते हैं। देखिए जो इसके साथ ये जो शार्क की तरह जो पूंछ ये नज़र आ रही है, ये आप सोचते होंगे ये है क्या चीज़, तो ये जो है आपका वाईफाई है और ये जो है आपका इसी वाले पोर्ट्स में इनमें लगने वाला है। तो पोर्ट्स को अगर एक एक करके आप इस वाले में देखोगे तो इसमें जो है आपको आरजीबी वाले कनेक्टर यहाँ पे मिलेंगे आपको, और चार पिन यहाँ पे आपको मिलेंगी जो फ़ैन के लिए यहाँ पे दी गई हैं। और यहाँ पे जो है आपका प्रोकूल कनेक्टर हीट सिंक के लिए है और आपका एम डो एम डॉट टू आपका हीट सिंक के लिए यहाँ पे है। तीन आपकी एम डॉट टू यहाँ पे एक ही पोर्ट्स पे लग जाएंगी जो कि एक के ऊपर एक है। साथ ही साथ पी सी आई का भी आपको यहाँ पे जो फाइव पॉइंट ज़ीरो वाला स्लॉट आपको देखने को मिलेगा।
और रैम की बात करें तो देखिए रैम यहाँ पे चार स्लॉट हैं इस वाले मॉडल में, जो आपका डी डी आर फाइव छः हज़ार मेगा हर्ट्स वाली फ्रिक्वेंसी तक आपका सपोर्ट करेगा। एक सौ अट्ठाईस जी बी तक आप इसमें इन स्लॉट्स में लगा सकते हो। एम डॉट टू की जो स्लॉट्स यहाँ पे बात की गई है इनमें, तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे जो है जो तीन आप स्लॉट यहाँ पे दिए गए हैं जो आप यहाँ पे प्रयोग इनका करके यहाँ पे लगा सकते हो। तीन में आप जो है एक लगा सकते हो 4.0 की, दूसरी भी 4.0 सपोर्ट करेगा। तीसरा जो स्लॉट है वो आपका थोड़ा स्पीड जो है कम देगा। तो यहाँ पे तीन स्लॉट जो हैं हैं 4.0 वाले। तो इस वाले मदरबोर्ड में कुछ बेसिक स्पेसिफिकेशन आपने देखे। और यहाँ पे जो है आपके यूएसबी पोर्ट्स की अगर बात करें तो यूएसबी आपके डिस्प्ले पोर्ट्स बहुत सारे यहाँ पे मिल जाते हैं, जैसे कि मैं आपको बता रहा था शुरुआत में ही, तो बहुत सारे आपको इसमें पोर्ट्स मिल जाते हैं। तो ये मैं आपको बताऊँ डी डी आर फाइव का मिनिमम मॉडल है, यानी कि आ, मैंने इस वेबसाइट पे देखा तो डी डी आर फाइव जिसमें रैम लगती हो और ट्वेल्थ जनरेशन के लिए, तो ये मिनिमम कीमत इतनी आ रही थी वहाँ पे निकल के। तो प्रोसेसर इतनी ही कीमत इसकी अभी है। तो प्रोसेसर की कीमत तो हमने जान ही ली थी, अब इसकी भी कीमत जानो। 220 डॉलर है, तो 220 को पिचहत्तर रुपये से आप मल्टीप्लाई करोगे तो साढ़े सोलह हज़ार रुपये का आपका ये वाला मदरबोर्ड बैठेगा। तो मदरबोर्ड भी आपका बेहतरीन है, जिस हिसाब से पैसे ले रहे हैं उस हिसाब से आपको मटेरियल भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन ये डी डी आर फाइव है, इसलिए पैसा ज़्यादा है। और अगर आप एल जी ए सत्रह सौ ही सॉकेट पे चलने वाला D D R four model लोगे तो दस हज़ार के अंदर ही आपको वो मिल जाएगा, लेकिन हमें उसकी रिक्वायरमेंट बिल्कुल ही नहीं है। अब बात करेंगे रैम की। तो देखिए रैम की अगर बात करूं तो रैम डी डी आर फाइव की सोलह जी बी की इसमें लगने वाली है, कम से कम सोलह जी बी, आठ जी बी आपको मिल ही नहीं रही है यू एस ए की वेबसाइट पे भी, अमेज़न पे, क्योंकि मिनिमम आपको सोलह जी बी ये सेल कर रहे हैं डी डी आर फाइव पे अड़तालीस सौ मेगा हर्ट्स फ्रिक्वेंसी वाली, और एक सौ पचास डॉलर में ये सेल कर रहे हैं। बत्तीस जी बी में आपको बहुत सारे मॉडल मिल जाएंगे, लेकिन वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कॉस्ट है। तो सबसे ज़्यादा अगर महंगाई है डी डी आर फाइव में तो वो है रैम पे। रैम बहुत ज़्यादा कॉस्टली यहाँ पे मिल रही है। तो यहाँ पे सोलह जी बी की रैम है और रैम तकरीबन सेम ही प्राइस पे मिल रही है, जो यू एस ए में मिल रहा है वही यहाँ पे मिल रहा है। तो देखें कितना क्या मिल रहा है। एक सौ पचास को अगर आप मल्टीप्लाई करोगे पचहत्तर से तो आपको ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, और हमारे यहाँ जो है तेरह साढ़े तेरह हज़ार रुपये में ये उपलब्ध हो पा रही है अड़तालीस सौ मेगा हर्ट्ज़ तक की। तो ये वाली मिनिमम डी डी आर फाइव लगाएंगे वन टी की बात करें, इसमें जो हम फोर पॉइंट ज़ीरो वाली वन टी की एस पी जी कंपनी की गेम एक्स मॉडल है हमारा और वन टी की एम डॉट टू इस पर लगाएँगे जनरेशन फोर वाली। काफ़ी बढ़िया जो है और सबसे सस्ती है अभी ये जो मैंने यहाँ पर देख पा रहा था और स्पीड भी इसकी अच्छी मिल रही थी। स्पीड की बात करें तो अड़सठ सौ मेगाबाइट पर सेकेंड यहाँ पे स्पीड लिखा रहे हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया है जनरेशन फोर में। तो ये वाली जो है एक सौ उनतीस डॉलर इसका रेट है तो एक सौ उनतीस डॉलर तकरीबन मान लो, एक सौ उनतीस मल्टीप्लाई बाई सेवेंटी फाइव तो नौ हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये के आसपास वन टी बी की आपको देखने को मिल रही है एक storage M dot two. Power supply हम जानते ही हैं, ये वाली तो हम आसानी से हमारे यहाँ भी मिल जाती है इंडिया में। और यूएसए की वेबसाइट पे कितने की अमेज़न सेल कर रहा है, चौंतीस गुना पिचहत्तर, तो तकरीबन ढाई हज़ार के आसपास सेल हो रही है, तो हमारे यहाँ भी तीन हज़ार के आसपास मिल ही जाती है ये। और एक कैबिनेट इन सब पार्ट्स को अच्छे से व्यवस्थित करने के लिए, इस वाली कैबिनेट की अगर बात करोगे तो इसमें प्री इंस्टॉल चार फ़ैन फ़ैन आपको मिल जाते हैं। एक अच्छा ठीक ठाक कैबिनेट है और इस कैबिनेट को अमेज़ॉन चॉइस भी है वहाँ पे बनाया हुआ, फिफ्टी नाइन डॉलर्स का है, तो तकरीबन साठ डॉलर्स का है, तो पचहत्तर रुपये से मल्टीप्लाई करो पैंतालीस सौ के आसपास आपको मिल रही है। इतने में तो अपने यहाँ भी आसानी से मिल जाती है, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है। मेन चीज़ आपको जो है हमारा प्रोसेसर बहुत ही सही रेट में मिल रहा है वहाँ पे, और जो कि हमें अभी सही से उपलब्ध नहीं हो पा रहा है ये वाला मॉडल, और एक आध महीने में हो सकता है आराम से जो है मिल जाए अमेज़ोन पे भी। और मदरबोर्ड की बहुत ज़्यादा दिक्कत चल रही है, मदरबोर्ड अब देखो कब तक आए D D R five technology वाला, और रैम जो है कब सही से मार्केट में आ पाती है डी डी आर फाइव वाली। अगर ये तीन चीज़ें सही से मिलना स्टार्ट हो जाती हैं तो हमारा पूरा सेटअप जो है बन के तैयार हो जाएगा। तो सभी कार्ड्स में जो हमने छः आइटम्स लगाए हैं, मात्र छः आइटम हैं कैबिनेट को लगा के, और इन सब का अगर प्राइस अगर हम जोड़ें तो आठ सौ बारह पॉइंट कुछ डॉलर आ रहा है। तो 812 को अगर हम देखें तो 813 कर लेते हैं इसको, तो 813 डॉलर मल्टीप्लाई करो पिचहत्तर से, तो तकरीबन साठ इकसठ हज़ार के आसपास ये सेटअप बन रहा है। अब आप बताएँगे कि साठ हज़ार रुपये में सेटअप क्या आपके लिए बुरा रहेगा? आई फाइव का ट्वेल्थ जनरेशन, वो भी D D R five technology पे वन टी बी रैम के साथ में, एक अच्छी सोलह जी बी की रैम है और आपका एक वन टी बी का एन वी एम ई है। मदरबोर्ड भी आपका धांसू है जिसमें इनबिल्ट आपको वाईफाई मिल रहा है, ब्लूटूथ भी मिल रहा है, सभी तरह के लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मिल रही है। सब कुछ साठ हज़ार रुपये में एक अच्छा स्पीड का अच्छा ब्रांड जो है अगर मिल जाता है तो अपने इंडिया में इस प्राइस पे तो वो भी बहुत ही बढ़िया है। अगर हमें प्रोसेसर अगर मिल जाता है तब भी हम प्रयोग इसके साथ बहुत सारे कर सकते हैं, प्रोसेसर और मदरबोर्ड अगर मिल जाए तो। साथ ही साथ रैम की उपलब्धता भी निर्भर करेगी। तीन कंपोनेंट्स अगर हमें आसानी से यहाँ पे मिल जाते हैं तो बाकी हम इसमें पाँच सौ जी बी की भी या फिर और उससे कम बड़ भी कर सकते हैं।
NVMe के लिए, और बाकी POWERSUPPLY तो इतनी ही हमें चाहिए होगी, तब भी हम प्रयोग कर सकते हैं। तो अब आपको कमेंट करके ये बताना है कि ये क्या पीसी आप चाहते हो बिल्ड करना, कितनी जल्दी चाहते हो, और दूसरी चीज़ ये हमारे यहाँ इंडिया में किस प्राइस पे सेल होने वाला है, आप बताना कि 216 डॉलर का जो वहाँ पे मिल रहा है, 216 डॉलर का ट्वेल्व जनरेशन आई फाइव में, तो 216 यानी 75 के हिसाब से साढ़े सोलह हज़ार रुपये के लमसम। तो हमारे यहाँ आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन ही बीस हज़ार के आसपास अमेज़न पे ये बेच रहे हैं, और लेकिन अमेज़न पे वहाँ पे ट्वेल्थ जनरेशन इतने में बेच रहे हैं, तो आखिर क्यों बेच रहे हैं ये लोग, पता नहीं इस चीज़ का। लेकिन मुझे लग रहा है अगर अमेज़न यहाँ सेल करेगा ट्वेल्थ जनरेशन को तो बीस हज़ार से ऊपर ही बेचेगा यहाँ पे। तो कमेंट कर सकते हो जो भी दिमाग में आ रहा है। फ़िलहाल एक मैं आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का एक सीपीयू बता रहा था, जो पार्ट्स जो हैं अगर हमारे पास आते हैं कभी तो हम लोग जो है इसको ज़रूर बनाएंगे। और एक वीडियो मैं और बनाऊंगा आई फाइव ट्वेल्थ जनरेशन पे भी, जो इंडिया में हम कहाँ से ख़रीद सकते हैं और कहाँ कहाँ पे भी ऑनलाइन जो है मिल रहा है ये, उसको भी देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।